दोस्तों आज हम जो airdrop ज्वाइन करने जा रहे हैं वो bitcoin Layer 2 नेटवर्क का airdrop है, जो कि टेस्टनेट का airdrop होगा, जिसमें आपकी कोई भी रियल फीस नहीं लगेगी, सारी आपकी टेस्टनेट की फ़ीस लगेगी जो कि आपको फ्री में मिलेंगे। और वो कैसे लेना है वो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ इनके Twitter पर, और यहाँ पर देख सकते हैं कैंपेन से रिलेटेड यहाँ पे पोस्ट आपको देखने को मिल रही होगी। और यहाँ पे देख सकते हैं the most practical bitcoin layer 2 network, the first bitcoin DA layer beta testnet live B2 buzz. तो यहाँ पे बीटा टेस्टनेट जो है कि इनका लाइव हो चुका है, 184 के इनके फॉलोअर्स हो चुके हैं। और यहाँ पे इन्होंने जो है कि इन्होंने पोस्ट भी दी हुई है इससे रिलेटेड, जो इन्होंने टेस्टनेट लाइव किया है। और हम वापस से चलते हैं इनके कैंपेन पेज पे, और यहाँ पे कुछ आपको देखने को मिल रहा होगा invested by Hashkey Capital, OKX, KuCoin और कुछ बड़े नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे होंगे। इन लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट की है। तो सबसे पहले ज्वाइन करने के लिए B2OBC हम ज्वाइन करेंगे, जिसमें कि दोनों ज्वाइन हो जाएगा। और यहाँ पे आप इस पेज पे आएंगे और यहाँ पे टेस्टनेट में स्विच करने के लिए बोल रहा है, स्विच नेटवर्क पे क्लिक कर देंगे। अभी आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको जो है कि इनका किस तरीके से आपको यूनिसेट वॉलेट बनाना है और किस तरीके से पॉइंट अर्न करने हैं, ताकि आप इसमें टास्क आसानी से कंप्लीट कर पाएँ। यहाँ पे Telegram Channel पे ही आपको इसकी ज्वाइनिंग लिंक मिलेगी, जहाँ से आप इसे ज्वाइन कर पाएंगे। तो सिंपल सा लिंक को कॉपी करिएगा, लिंक को कॉपी करके माइसेस ब्राउज़र में ओपन कर लीजिएगा। लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे यूनिसेट वॉलेट को इंस्टॉल कर लेते हैं, यूनिसेट वॉलेट बना लेते हैं, ताकि आगे का प्रोसेस हमारे लिए आसान हो। सबसे पहले ऊपर सर्च करिएगा यूनिसेट, यूनिसेट यहाँ पे सर्च करिएगा, unisat.io यहाँ पे नीचे ऑप्शन शो करेगा, क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड फ्रॉम क्रोम का ऑप्शन शो करेगा, इस पर क्लिक करिएगा। या आपको एक्सटेंशन ऐड करने वाले पेज पे लेके चला जाएगा और यहाँ पे ऐड टू क्रोम पे क्लिक कर दीजिएगा और ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। ये आपका एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा। जैसे ही आपका एक्सटेंशन ऐड हो जाता है तो फिर एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा और Metamask में जाइएगा। अपने Metamask को ही यूनिसेट में हम इंपोर्ट कर लेंगे। यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे रिवील सिक्योरिटी पेज पे क्लिक करिएगा, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करिएगा, can not help इस पर क्लिक करिएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा, you are begin scam इस पर क्लिक करिएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा, अपना अनलॉक पासवर्ड फिल कर लीजिएगा और उसके बाद होल्ड इस पर क्लिक करिएगा। तो और यहाँ पे कॉपी टू क्लिपबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा, ये आपका सिक्योरिटी की जो है वो कॉपी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप एक्सटेंशन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे जो आपका यूनिसेट का एक्सटेंशन ऐड हुआ है इस पर क्लिक करिएगा यूनिसेट वॉलेट पे, और यहाँ पे ये ऑलरेडी है वॉलेट पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे अपना अनलॉक पासवर्ड फिल कर लीजिएगा। आपको सेट करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा।
और उसके बाद यहाँ पे यूनिसेट वॉलेट हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे सिक्योरिटी की जो है वो पेस्ट कर देंगे। नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे पहला नंबर वाला सेलेक्ट है, पहले नंबर वाला ही सेलेक्ट रहने देंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे 0 BTC show कर रहा है, यहाँ पे I agree और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। ये हमारा यूनिसेट वॉलेट इंपोर्ट हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सा ये जो लिंक आपको मिलेगा ये लिंक आप कॉपी कर लीजिएगा और आइएगा इस पेज पे, सिंपल सा यहाँ पे लिंक को पेस्ट करके और सर्च कर दीजिएगा। इस तरह का ऑप्शन शो करेगा। ये बोला है डेस्कटॉप मोड पे करने के लिए, 3 डॉट पे क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप मोड ऑन कर देंगे। अब इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो करेगा। यहाँ पे सबसे पहले कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे, ऊपर कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा, कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Metamask का भी ऑप्शन आपको मिलेगा। सिंपल सा यहाँ पे हम Metamask सेलेक्ट करते हैं। देखिए ये Metamask काम नहीं कर रहा है, ठीक है, हाँ Metamask में रिक्वेस्ट गई है। Metamask यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, ये आपका सक्सेसफुल कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और इसे इथेरियम पे कर दीजिएगा, इथेरियम मेन नेट पे, और उसके बाद आ जाइएगा वापस से उसी पेज पे और यहाँ पे वापस से कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करिएगा, Metamask सेलेक्ट करिएगा, सिग्नेचर रिक्वेस्ट जाइए, साइन पे क्लिक कर दीजिएगा और वापस से आइएगा उसी पेज पे। ये आपका वॉलेट कनेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे रेफरल लिंक कोड ये ऑटोमेटिक आएगा, अगर नहीं आएगा तो कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा और उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद एक्सपीरियंस टू प्लेटफॉर्म इस पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे अर्न पॉइंट पे क्लिक करिएगा। अर्न पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो आपको नेक्स्ट पेज पे लेके चला जाएगा और यहाँ पे आपकी रैंक शो करेगी, आपका पॉइंट शो करेगा और यहाँ पे कैसे कैसे पॉइंट्स बढ़ाने हैं वो सारे ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहे हैं। तो ये सारे टास्क करने से आपके पॉइंट बढ़ेंगे। ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्जेस यहाँ पे लगने वाले नहीं हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ज्वाइन करना है इनका डिस्कॉर्ड, 10 पॉइंट मिलेगा। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ ऑथराइज पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद इसको रिफ्रेश कर दीजिएगा, पेंडिंग शो कर रहा है। स्टार्ट पे फिर दूसरे वाले पे स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे, टेलीग्राम ज्वाइन करना है, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, टेलीग्राम पे ये आपको रिडायरेक्ट करेगा और यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे। ये भी पेंडिंग शो कर रहा है। फिर ये वाला फॉलो है, Twitter पे फॉलो करना है, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, ये आपको Twitter पे रिडायरेक्ट करेगा और यहाँ ऑथराइज, सब ऑथराइज हुआ है।
ये तीनों हो गया, ये तीसरा वाला 10 पॉइंट मिल गया और ये हमारा पेंडिंग शो कर रहा है। इसको रिफ्रेश करते हैं दोनों। उसके बाद इस वाले में है deposit BTC bitcoin B testnet 50 point. Start पे क्लिक करेंगे, BTC आपका जो टेस्टनेट है 50 पॉइंट यहाँ पे मिलेगा। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिंक now पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे यूनिसेट वॉलेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अपना अनलॉक पासवर्ड फिल करके अनलॉक कर लेंगे। आपके यूनिसेट वॉलेट में रिक्वेस्ट जाएगी। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कनेक्ट का ऑप्शन शो करेगा, कनेक्ट पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे टेस्टनेट सेलेक्ट कर दीजिए, टेस्टनेट आपका शो करेगा। और यहाँ पे स्क्रॉल करिएगा तो स्विच नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, स्विच नेटवर्क पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर स्क्रॉल करिएगा तो साइन का ऑप्शन मिलेगा, साइन पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। ये आपका वॉलेट कनेक्ट हो गया। और यहाँ पे रिकनेक्ट वॉलेट, इस पर क्लिक करिएगा, आपका वॉलेट वापस से शायद कनेक्ट हो। ऊपर कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन शो करेगा, कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे यूनिस्वैप वॉलेट पे क्लिक करके यूनिसेट को कनेक्ट करिए। स्क्रॉल करके नीचे जाइए, साइन इन पे क्लिक, 10 पॉइंट यहाँ पे हमारे मिल चुके हैं। फिर ये सबसे पहले वाला डिस्कॉर्ड वाला हम करते हैं, फिर दोबारा से स्टार्ट का ऑप्शन वहाँ पे शो कर रहा था, आपने देखा। और ये आपका एक्सेप्ट इनवाइट का ऑप्शन शो करेगा, एक्सेप्ट इनवाइट पे क्लिक करिएगा। ये आपको दोबारा से उसी पेज पे एक्सेप्ट इनवाइट वाले पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। एक्सेप्ट इनवाइट पे वापस से क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट इनवाइट, और ये आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। जो है पहले यहाँ पे बस सही के टिक पे क्लिक कर दीजिएगा, फिर नीचे एरो जो है उस पर क्लिक करिएगा, ये आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। शायद मेरा इसमें पहले से ज्वाइन है, हाँ ये पहले से ज्वाइन है, इसकी वजह से यहाँ पे रोल पे जाते हैं, यहाँ पे फिर से यहाँ पे वेरीफाई पे जाते हैं, देखते हैं वेरीफाई नहीं है। यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कैप्चा आएगा, कैप्चा यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। उस ये जैसे कैप्चा फिल कर देंगे ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। फिर नीचे एरो दिया हुआ है, इस पर क्लिक करिएगा, ये आपका इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा, इस पर क्लिक करिएगा। और यहाँ पे जनरल चैट में हम जाते हैं और जनरल चैट में ये ऑप्शन यहाँ से हम कॉपी करते हैं और इसको ही यहाँ पे पेस्ट करते हैं, सर्च सेंड कर देते हैं और यहाँ पे अपने लोगों पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें कम्युनिटी मेंबर रोल मिल चुका है। ठीक है, वापस से इस पेज पे आएंगे, बैक करेंगे।
और यहाँ पे इसे रिफ़्रेश कर देते हैं, फिर से स्टार्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ से बैक करते हैं और ये पेंडिंग शो कर रहा है, वेट करेंगे। यहाँ पे ज्वाइन करना था हमें डिस्कार्ड, हमने ज्वाइन कर लिया है। अब इनका Twitter टेलीग्राम वाला जो है स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और ये आपको टेलीग्राम पे रिडायरेक्ट करेगा। इनके ऑलवेज पॉपअप पे क्लिक कर दीजिएगा, ऊपर शो कर रहा था। और जो व्यू इन टेलीग्राम, ये आपको इनके टेलीग्राम पे रिडायरेक्ट करेगा, ज्वाइन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद बैक करके उसी पेज पे आ जाइएगा और यहाँ से कर दीजिएगा बैक। और ये आपका पेंडिंग शो कर रहा है। यहाँ पे 10 पॉइंट इसके, 10 पॉइंट इसके मिल गए, ये भी हमें कुछ देर में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे BTC वाला करते हैं 50 पॉइंट यहाँ पे हमें टेस्टनेट के मिलेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे, यूनिसेट वॉलेट पे क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अभी हमें BTC testnet जो पॉइंट है ये हमारा अभी 0 शो कर रहा है। तो जब यहाँ पे बैलेंस आ जाएगा तो हम यहाँ पे एक बार डिपॉजिट कर लेंगे, एक बार विड्रॉ कर लेंगे। तो अभी हमारे पास टेस्टनेट की जो फोसेट है, टेस्टनेट फोसेट, वो बैलेंस 0 है। एक बार इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ से बैक कर देंगे। ये अभी मुझे रिसीव नहीं हुआ है। और उसके नीचे है विड्रॉ BTC B testnet, या विड्रॉ करने के लिए है, तो ये से 100 पॉइंट मिलेगा। तो इसमें आप टेस्टनेट क्लेम कर लीजिएगा। टेस्टनेट क्लेम करने का तरीका मैंने आपको बताया ही है। और उसके बाद यहाँ पे इनवाइट लिंक मिलेगा, इसको शेयर करके आप लोगों के साथ जो है कि इसे शेयर कर सकते हैं। शेयर करने पे 10 पॉइंट, एवरी फ्रेंड के ज्वाइन करने पे 10 पॉइंट आपको मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे मिशन का है, इसमें डिपॉजिट करना है USDT, 50 point इसके मिलेंगे। और यहाँ पे विड्रॉल करना है टेस्टनेट के USDT, तो इसके भी 50 पॉइंट मिलेंगे। तो ये टेस्टनेट के पॉइंट आपको कहाँ से कैसे कलेक्ट करने हैं, bitcoin की टेस्टनेट की फ़ीस यहाँ से आपको मिलेगी। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सिंपल सा ये एड्रेस, यहाँ पे आप bitcoin का एड्रेस पेस्ट कर दीजिएगा। वो एड्रेस कहाँ से निकालना है, यहाँ पे एक्सटेंशन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे <coughs> स्क्रॉल करने के नीचे जाइएगा, यूनिसेट वॉलेट पे क्लिक करिएगा और ये एड्रेस आपको मिल जाएगा टेस्टनेट का। सिंपल सा इसको कॉपी कर लीजिएगा और आ जाइएगा वापस इसी पेज पे, एड्रेस पेस्ट करके और सेंड टेस्टनेट bitcoin इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अभी तो मेरे पास नहीं आए हैं, जब आ जाएंगे तो मैं आगे का जो टास्क है, ये आगे का जो टास्क है वो मैं आपको करके दिखाऊंगा, ये वाला डिपॉजिट वाला और ये ब्रिज वाला, ठीक है।
ये ब्रिज वाला करके दिखाऊंगा और फिर इसके नीचे जो USDT और USDC USDT वाला है वो भी हम करेंगे। तो मैं आपको टेस्टनेट क्लेम करने का लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके जैसे मैंने आपको बताया वैसे टेस्टनेट क्लेम कर लीजिएगा। जब आप टेस्टनेट क्लेम कर लेंगे तो फिर ये जो आगे का जो टास्क बचा हुआ है ये और ये हम करके नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। फिलहाल में इतना आप कर लीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों वीडियो देखने।